हेलो एवरीवन गाइज, इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास दो या दो से ज़्यादा सेपरेट पीडीएफ या मल्टीपल PDF फाइल्स हैं तो आप उनको कैसे कंबाइन कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं एक सिंगल PDF फाइल में। इसी प्रोसेस को हम जानने वाले हैं। बहुत ही ईजी है और ये जो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ ये आप अपने लैपटॉप से, मोबाइल फ़ोन से या फिर टैबलेट किसी से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास डेस्कटॉप पर दो PDF फाइल्स अवेलेबल हैं जिसे हमें मर्ज करना है एक सिंगल फाइल में। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको आना है गूगल पर और गूगल पर आपको लिखना है PDF file merge merger online, right, आप ये लिख सकते हैं। इसके बाद आपको कुछ वेबसाइट्स दिखाई देंगी, इसमें आपको चूज करना है सेकंड नंबर की website I love P D F dot com. इस लिंक को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको वो फाइल्स अपलोड करनी है जिनको आपको मर्ज करना है। तो यहाँ पर सेलेक्ट PDF फाइल्स पर क्लिक कीजिए। क्लिक करके दोनों फाइल्स को अपलोड कर दीजिए और अपलोड होने के बाद अब ये जो देखिए कुछ इस तरह से number one, one dot P D F और टू डॉट पी डी एफ। यहाँ पर आप इनका ऑर्डर भी चेंज कर सकते हैं। अगर मुझे सेकंड फाइल, सेकंड जो नंबर की फाइल है उसको फर्स्ट नंबर पे रखना है, यानी वो मुझे पहले चाहिए पीडीएफ में, तो मैं उसका ऑर्डर चेंज कर सकता हूँ। अगर आपके पास मल्टीपल PDF फाइल्स हैं और आप उन्हें एक पर्टिकुलर ऑर्डर में सेट करना चाहते हैं, मर्ज करना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जैसे मैंने यहाँ पर इन PDF फाइल्स को नाम दिया है आप भी वैसे ही कीजिए, one dot P D F, two dot P D F, three dot P D F. ये आपकी हेल्प करेगा यहाँ पर ऑर्डर को अरेंज करने में। तो यहाँ पर मैं वापस इसको सेट कर देता हूँ। तो वन और टू इन दोनों को मुझे मर्ज करना है एक सिंगल पीडीएफ में। तो ऑर्डर सेलेक्ट करने के बाद आपको क्लिक करना है merge pdf. अब ये प्रोसेस हो रहा है और विद इन फ्यू सेकंड, मतलब पलक झपकते ही आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब दो पीडीएफ नहीं, मेरे पास एक पीडीएफ आएगी। ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसको ओपन करता हूँ तो दोनों पीडीएफ का जो कॉन्टेंट है वो मर्ज होके मेरे पास एक सिंगल पीडीएफ में आ गया है। ये देखिए दोस्तों, पहले ये अलग-अलग दो फाइल्स थी, अब ये टोटल एक ही फाइल बन गई है और टोटल नंबर ऑफ जो पेजेस हैं वो हो गए हैं फाइव। दोस्तों इस तरह से आप कितने भी आपके पास मल्टीपल फाइल्स हैं, PDF फाइल्स हैं, उनको कन्वर्ट कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं एक सिंगल PDF फाइल में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो, वीडियो लाइक कर दो और ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दो। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में मुझे थम्स अप या फिर वाव लिखकर बताइए कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। मिलता हूँ आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.